जय हिंद साथियों, अपनी ये History की क्लास है जिसमें मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तुलु वंश। विजयनगर साम्राज्य में हम पढ़ रहे हैं तुलु वंश। तो चलिए स्टार्ट करते हैं तुलु वंश। तो साथ ही 1505 से लेकर 1565 तक तुलु वंश भारत में जो विजयनगर साम्राज्य था कब से कब तक, तो 1505 से लेकर 1505 से लेकर कब तक साथी 1565 ईस्वी तक रहा है, अर्थात 60 वर्षों तक इन लोगों ने क्या किया बबुआ, शासन किया। अब भैया इस वंश को किसी ने तो स्थापित किया होगा ना, किसी ने किसी ने तो स्थापित किया होगा। तो फाउंडर की बात कर लें, संस्थापक की बात कर लें, तो साथ ही ये वीरन सिंह हो जाते हैं। संस्थापक कौन हो जाते हैं साथी? संस्थापक। तो पूछेगा भैया कि बबुआ तुलु वंश का संस्थापक कौन था, तो आप क्या बताओगे कि एग्जामिनर जी वीरन सिंह जी थे। वीरन सिंह, वीरन सिंह को एक उपाधि दी गई, इसे द्वितीय बलापहार कहा जाता है। तो पूछ लेगा कि द्वितीय बलापहार किसे कहा जाता है, तो वीरन सिंह को। तो इसकी उपाधि क्या थी भैया, तो लिख लीजिए, संस्थापक जी को क्या कहा जाता है, द्वितीय बलापहार, बलापहार कहा गया है, कहा गया है। अब साहब आप सबने सुना होगा एक नाम कृष्णदेव राय और उनके मंत्री तेनालीराम। तो इसी वंश के थे कौन, कृष्णदेव राय जी। तो उनके बारे में बात की जाती है क्योंकि विजयनगर साम्राज्य के जो सबसे महानतम और सबसे इंपॉर्टेंट शासक होते हैं वो आपके कृष्णदेव राय होते हैं। तो बात करते हैं कृष्णदेव राय की। तो हेडिंग लगाई लीजिए भैया, कृष्णदेव, कृष्णदेव राय, कृष्णदेव राय कब से कब तक शासन किया है भैया, तो इन्होंने 1509 से लेकर 1529 ईस्वी तक, 1509 से लेकर 1529 ईस्वी तक 20 वर्षों तक इन्होंने शासन किया। विजयनगर साम्राज्य के महानतम शासक। तो लिखिए विजयनगर साम्राज्य के, साम्राज्य के महानतम शासक, महानतम शासक कहे जाते हैं शासक। विजयनगर साम्राज्य के महानतम शासक कौन हो जाते हैं साथी, कृष्णदेव राय। उपाधि की बात कर लेते हैं इनकी, तो अभिनव भोज, आंध्र भोज, भोज पितामह। तो उपाधि की बात करते हैं साथी, उपाधि, तो उपाधि अभिनव भोज, अभिनव भोज, आंध्र भोज, आंध्र भोज और क्या साथी? भो आंध्र पितामह, आंध्र पितामह, पितामह इनकी क्या हो जाती है साथी? उपाधि। कृष्णदेव राय की बात करते हैं, विजयनगर साम्राज्य के महानतम शासक, उपाधि अभिनव भोज, आंध्र भोज, आंध्र पितामह। अब बात करते हैं साथी कृष्णदेव राय के राजनैतिक अभियान, political campaign of Krishnadevaraya. Krishnadevaraya के क्या बात करते हैं साथी? राजनैतिक अभियान। तो डाल लीजिए राजनीतिक अभियान की बात करते हैं, राजनैतिक अभियान। तो नंबर एक पर साथ ही बात होती है 1510 में बीदर के शासक महमूद शाह को ये हराते हैं। तो लिखिए 1510, 1510 बीदर के शासक के शासक महमूद शाह को हराया। किसको हराया साथी? महमूद शाह को हराया। महमूद शाह को हराने का काम करते हैं कब? 1510 में। कौन? विजयनगर, वो कृष्णदेव राय जी। इसके बाद 1512 में गुलबर्गा को जीता। 1512 में क्या करते हैं साथी? गुलबर्गा को जीता। गुलबर्गा को जीता कब साथी? 1512 में गुलबर्गा को जीता। इसके बाद ये क्या करते हैं? ओडिशा अभियान। और ओडिशा अभियान में क्या करते हैं? 1513 से लेकर 18 तक ओडिशा अभियान करते हैं और प्रताप रुद्रदेव जो होते हैं वो हार जाते हैं और अपनी पुत्री का विवाह इनके साथ करते हैं। तो लिखिए ओडिशा अभियान। अगला इंपॉर्टेंट कौन सा होता है साथी? उड़ीसा अभियान। उड़ीसा अभियान कब से कब तक साथी? तो 1513 से 18 तक, 1513 से लेकर 18 तक करते हैं, 1513 से 1518 तक। और जो उड़ीसा के शासक होते हैं प्रताप रुद्रदेव, प्रताप रुद्रदेव, रुद्रदेव अपनी पुत्री का विवाह इनके साथ कर देते हैं, अपनी पुत्री का विवाह किया, पुत्री का विवाह किया, विवाह किया। तो आपने लिख लिया होगा 1510 में बीदर के शासक महमूद शाह को हराया, 1512 में गुलबर्गा को जीता, ओडिशा अभियान करते हैं, 1513 से 18 तक प्रताप रुद्रदेव ने अपनी पुत्री का विवाह किया। और 1520 में क्या करते हैं? गोलकुंडा या वारंगल विजय। तो लिखिए 1520 में गोलकुंडा, या वारंगल विजय, वारंगल विजय। तो 1520 में गोलकुंडा या वारंगल विजय करते हैं। साथ ही इनके जो दरबार था उसमें आठ विद्वान रहते थे जिसे अष्टदिग्गज कहा जाता था। तो इसको मैं साफ कर देता हूं। अष्टदिग्गज क्या था, तो पूछ लेता है कि कृष्णदेव राय के टाइम में अष्टदिग्गज क्या थे। तो जिस प्रकार अकबर के टाइम में नवरत्न होते थे उसी प्रकार इनके इन्होंने क्या किया, अष्टदिग्गज, अष्टदिग्गज दिग्गज क्या था, तो आठ विद्वानों का समूह, आठ विद्वानों का समूह का समूह, आठ विद्वानों का समूह था, जिसमें से कुछ इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपके तेनाली रामकृष्णा नंबर एक, तेनाली रामन रामकृष्ण, तेनाली रामकृष्ण कौन थे, तो तेनाली रामकृष्ण मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। पांडुरंग महामात्य के लेखक, इनकी बुक की बात कर लें, बुक तो पांडुरंग महामात्य, महामात्य, पांडुरंग महामात्य के लेखक तेनाली रामकृष्ण हो जाते हैं साथी। अल्लासी पेड्डासन, अल्लासी पेड्डासन, अल्लासी पेड्डासन आंध्र कविता के पितामह किसे कहा जाता है, तो इन्हें ही कहा जाता है आंध्र कविता, कविता के पितामह, के पितामह कहा जाता है। किसको कहा जाता है साथी, तो अल्लासी पेड्डासन। और साथ ही इनके ग्रंथ की बात करें तो मनुचरितम, ग्रंथ कौन सा हो जाता है इनका साथी, मनुचरितम, मनुचरितम ग्रंथ कौन सा हो जाता है साथी, मनुचरितम तेनाली रामकृष्ण का, पांडुरंग महामात्य। पिंगाली सुरन्ना, अगले कौन आ जाते हैं साथी, पिंगाली सुरन्ना, सुरन्ना कौन है भैया, तो गरुड़ पुराण के लेखक, गरुड़ पुराण के लेखक। तो पूछ लेगा भैया गरुड़ पुराण के लेखक पिंगाली सुरन्ना हो जाते हैं। तो ये लिख लिया होगा आपने, अष्ट दिग्गज आठ विद्वानों का समूह, तेनाली रामकृष्ण बुक, पांडुरंग महामात्य, अल्लासी पेड्डासन आंध्र कविता के पितामह, ग्रंथ मनुचरितम। पिंगाली सुरन्ना कौन हो जाते हैं, तो गरुड़ पुराण के लेखक। और कुछ महत्वपूर्ण कार्य किए गए कृष्णदेव राय जी द्वारा, तो बात करते हैं उसकी भी।
तो सबसे पहले साथी पूछा जाता है कि डोमिंगो पायस किसके टाइम समय आया? तो डोमिंगो पायस पुर्तगाली लेखक और यात्री था। तो लिखिए डोमिंगो पायस और Duarte Barbosa, Domingo Paes and Duarte Barbosa, Barbosa ये कौन थे साथी? पुर्तगाली थे, पुर्तगाली। और इन्हीं के टाइम में क्या होता है, विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी किसने, किसके समय? तो कृष्णदेव राय जी के टाइम में। तो लिखिए विजयनगर, विजयनगर की यात्रा की, की यात्रा। इसके अलावा जो पूछ लिया जाता है कृष्णदेव राय किस धर्म को मानने वाले थे, तो वैष्णव संप्रदाय को मानते थे। तो लिखिए कृष्णदेव राय, देवराय वैष्णव संप्रदाय को मानते थे, वैष्णव संप्रदाय, संप्रदाय को मानते थे, को मानते थे। इसके अलावा इन्होंने एक नगर की स्थापना की थी, नगलापुरम की स्थापना, नगलापुरम, नगलापुरम नगर बसाया, नगलापुरम नगर बसाया, नगलापुरम नगर बसाया। और साथ ही इनकी मृत्यु के बाद अच्युत देव राय, मृत्यु के बाद, मृत्यु के बाद इनके भाई होते हैं, के बाद भाई अच्युत देव राय शासक बने, शासक बने। तो friends Domingo Paes and Duarte Barbosa पुर्तगाली यात्री थे, विजयनगर की यात्रा की कृष्णदेव राय के टाइम में। कृष्णदेव राय वैष्णव संप्रदाय को मानते थे, नगलापुरम नगर बसाया और मृत्यु के बाद भाई अच्युत देव राय शासक बने। तो फ्रेंड्स ये अपनी History की क्लास थी जिसमें मैंने आपको आज कृष्णदेव राय जो विजयनगर साम्राज्य के महत्वपूर्ण और महान शासक थे उनके बारे में आपको बताया। क्लास कैसी लगी कमेंट करिए। अपने परिवार Exam India War पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।